दोस्तों आज हम बात करेंगे इंडिया वर्सिस अफगानिस्तान के बीच में जो फर्स्टी टी-20 मैच खेला जाएगा बात करेंगे दोने टीमों की प्लेइंग लेवन की और ड्रीम लेंड टीम की साथ में काफी इंपॉर्टन रिकॉर्ड्स भी बताने वाला हूं जब दोन होने वाला है तो चलिए स्टाट करते हैं मेच वएन डियू की बात करें तो यह मैच मोहाली में खेला जाएगा इंडिया मे आप इस मैच को साथ बज़े से लाइफ देख सकते हो चलिए पिच रपोर्ट की बात करते हैं तो दोस्तों इस ग्राउंड पर अक्सर देखा गया साथ में इस ग्राउंड पे लास्ट के तीन टीटूंटी मैचिस हुए हैं इनका आपे परफॉमेंस देखोगे तो ये तीनों मैचिस हैं आपे सैकिंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं, जीए हैं दोस्तों, आप देखो लास्ट वाला मैच जो था इंडिया और इच्छा टार्गिट बनाया था 208 रंड का लेकिन और चार विकेट से इस मैच को जीत लिया था जिहां दोस्तों तो आप यहां समझ सकते हो बैटिंग भी अच्छे खासी इस पिच पर होती है साथ में इस ग्राउन पर टोटल जो T20 इंटरनेशनल मैचिस खेले गए वो 6 खेले गए जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाइल टीम ने दो मैच और सेकंड बैटिंग करने वाइल टीम ने चार मैच जीते हैं यहां का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 183 का हाई एस्ट स्कोर इंडिया ने किया था पर यह चेस हो गया था साथ में लोइस्ट स्कोर की बात करने तो वो साउथ अफ्रीका का है स्कोरिंग पैटन देख लेते हैं तो दोस्तो डेड़ सो से कम का स्कोर यहां पर एक बार बनाए साथ में 190 से जादा का स्कोर यहां पर तीन बार बनाए हैट टो एड मैचेस की बात करें दोनी टीमों ने अभी तक आपस में केवल चारी मैच खेलें और यह चारो मैचेस इंडिया ने जीते हैं जिया दोस्तो अगर दोनी टीमों की कमपेरिजिन करें तो इंडिया दोस्तो काफी स्ट्रॉंग नजर आती है ऐस कमपेर टू इस मैच में क्या हो सकती है तो कुछ इस तरीकी आपको यहां पर प्लेइंग लेवर इंडियन टीम की देखने को मिल सकते है चलिए बात करते हैं अफगानिस्तान टीम की और सभी प्लेयर्स के पर्फुर्मेंस की पर पहले मैं आपको इस एप के बारे में बताना चाहता हूँ इस एप का नाम बूम 11 है एप का लिंग को रेफरल कोड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और वहां से इस एप को डाउनलोट कर सकते हो साथ में रेफरल कोड का यूज करोग तो आपको 300 रुपे क बोनस मिल जाता जी या दोस्तों इसके अलावा दोस्तों यहां पर आपको एक मिनट एक्स्ट्रा मिलता है टीम एडिट करने के लिए साथी में दोस्तों यहाँ पर GST और TDSB पर आपको यह और नहीं करना पड़ता और दोस्तों यहाँ पर instant withdrawal भी आपको यहाँ पर मिल जाता है काफी अच्छा है पर एक बार आप ट्राय करके देख सकते हैं क्योंकि जो यहाँ पर competition है वो ना के बराबर है जिसकी वैसे आप यहाँ पर easily win कर सकते हो और बिग बैश लीग के सभी मैचिस में आपको यहाँ पर free giveaway मिल जाता है विकेट कीपर श्यक्षन की बात करें आपके पास आपके दो option है गुरबाज और संजू सेंसें की दोनों में difference देख लेते हैं संजू सेंसें आपको पांचवे या छटे नंबर पर बैटिंग करते हैं जर आने वाले होई गुरबाज की बात करें तो opening करेंगे साथ में recent form भ Grand League की किसी एक टीम में आप ऐसे संजू सेंसें के साथ जा सकते हो बैटिंग में बात करें सबसे पहले रोई शर्मा को रखूंगा इन्होंने अपना खेलने का तरीका काफी बदला है ODI में आपने देख यह वल्ट कप में साथ में दोस्तों छोटी पारी खेलते हैं पर दोस काफी कमजोर है इसलिए मैं यहां से शुम्मन गिल के साथ जाने वाला हूं फिर दोसर इंकु सिंग की बात करें इनका बैटिंग और काफी नीचे हो सकता है इस मैच में बैटिंग भी ना है तो इनको डॉप करके चलूँगा ग्रैंड लिंग में आप ट्राइक कर सकते हो ह आइ जदरान को पिक करने वाला हूं जो कि टीम की कैप्तेंशी करते हैं साथ में दोसर रुख के बैटिंग करते हैं तो एक बड़ा स्कोरी बना कर जा सकते हैं तो यहां से मैं आई जदरान के साथ जाने वाला हूं options की तरफ चलते नीचे आपके पास दो अप्शने तिलक वर्मा जो कि आपको चौथे नंबर पर बैटिंग करतों ने जाएंगी साथ में नजुबल्ला जदरान की option है दोनों ही safe option है दोनों में से किसी को भी try कर सकते हो चलिए old rounder section में चलते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ से नभी को पिक करूँगा जो की बैटिंग और बालिंग दोनों से हमको points देखे जाएंगी और बैटिंग भी आईगी इस match में साथ में आपने बालिंग के चार ओवर पूरे खरने वाले जियां दोस्तों ग्रैंड लिंग में आप इनको as a captain के तौर भी try कर सकते हो options की तरफ चलते तो अक्षर पटेल की एक अच्छी option है इनको try कर सकते हो as a baller के ही तोड़ पर लेजिएगा क्योंकि बैटिंग आना ट्राइ नहीं करना है चलिए बॉलिंग श्रेक्षिन में चलते हैं तो सबसे पहले मैं आसे राशित खान को पिक करूंगा दोस्तों बैटिंग आने पर अच्छे खास हिट भी लगा देते हैं और बॉलिंग में मुझे लगता है एक दो विक्टे इस मैच में निकाल के देते ह सब्सक्राइब में याज़ रहते हैं और इस मैच में 2 टियम हुए सकते अप इनको घ्राइश कर सकते तो मूझी बारे मैं आपको बता दो करते हैं जिसकी वैसे इनके पास विकेट लेने के चांसे काफी हाइञ रहते हैं चोंखिते हैं इस कंडिशन में अःए हो जाते हैं साथ में दोस्तों फिर यहां यहाँ पर बात करें तो यहां से मैं औल राउंडर सेक्षिन में से पिक करूँगा अजमत तुल्ला को जी हां दोस्तों बहतर इन प्लेयर हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों से हमको पॉइंट्स देखे जाएंगे चलिए ऑप्षिन की तरफ चलते हैं ऑप्षिन क्या क्या है आपके पास सबसे जो आपशन है नवीनुल हक किये इनको ट्राय कर सकते हैं क्यूं एहमत की यह थीक टाक ऑप्षन है नूर आहमत की बात करें दोस्तों अच्छे प्लेर हैं यूएई के अगेस्ट काफ़ेश़ गेंदवाजी करें विक्टे भी निका लेते तो इनको भी ट्राय कर सकते हैं ए इन चारों के साथ ही जाने वाला हूं चलिए अब कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं तो दोस्तों पहले प्रिव्यू देख लेते हैं टीम का तो कुछ इस तरह का आप प्रिव्यू देख सकते हैं विकट कीपिंग सेक्जममें गुर्बाज रहेंगे बैटिंग में बात करें तो यहां से रोहिष शर्मा हैंगे विराट कोली शुमन गिल जिदरान को लिया है और राउंडर स्रेक्ष में देखोगे तो दोस्तों मैंने यहां पर नभी और अजमत तुल्ला को पिक्खिया साथ में बॉलिंग में देखोग यहां और आजमत तुल्ला की अच्छी आप्शन ने इनको ट्राइब कर सकते हों साथ में दो और अच्छी औक पास यहा पर राशित खान और अश्दिप इनमसे किसको भी आप और ट्राइक कर सकते हो यहां पर टेलिग्राम चैनल जाएगा और अगर आपको वीडियो पसन है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा थैंक्यू सो माच